Hey everyone, welcome back to my channel घुमकर और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं बनारस की बनारस एक ऐसा शेहर है जिसके बारे में आप जितना जानते हैं उतना ही और ज्यादा जानने का मन करने लगता है इस जगे को अलग अलग नामों से जाना जाता है कोई इसे वारणसी कहता है तो कोई इसे काशी कहता है तो कोई इसे बनारस कहता है आप किसी भी नाम से इसे बुलाईए इसका महत वो उतना ही रहने वाला है क्या आप जानते हैं कि बनारस को City of Golden Ghats भी कहा जाता है और Golden Ghats इसलिए कहा जाता है कि जब यहाँ के घाटों पर सूरज की रोशनी पड़ती है तो यह देखने में एकदम golden golden लगते हैं यहीं सारे के सारे घाट एक सही लगते हैं देखने में बहुत ही सुन्दर बहुत ही अनोखे लगते हैं वैसे तो वारा नसी में कुल मिला के 84 घाट है और सभी घाट अपने आप में अनोखे हैं लेकिन इन में से कुछ एक घाट बहुत ज़्यादा फेमस हैं और ऐसा ही एक घाट है मनी करनी का मनी करनी का एक ऐसा घाट है जिसके बारे में जानने के लिए यहां दूर दूर से लोग आते हैं यह रहस्यों से बारा हुआ घाट है किसी के लिए बहुती ज़्यादा स्प्रीच्वल घाट है किसी के लिए सिर्फ देखने के लिए है किसी के लिए हो सकता है थोड़ा डरावना भी है और मैं आपको एक बात बताती हूँ कि जब मैं बनारस जा रही थी तो मुझे बही दो चीजों का सबसे ज़्यादा क्रेस था एक तो ओविसली आपको काशी विश्वनाद जी के दर्शन करने थे वोलेनाद के महाँ पे दर्शन करने थे और दूसरा था मनी करनी का घाट यकीन मानिये जितना खिचाब काशी विश्वनाद के दर्शन में है उतना ही खिचाब इस मनी करनी का घाट में भी है मनी करने का घाट अपने आप में बहुत सारे रहसे बटूरे हुए है तो इन रहसेों के बारे में हम बात करेंगे लेकिन उससे पहले हम ये जानते हैं कि आखे इसे मनी करने का घाट क्यों कहा जाता है और ये जो घाट आपको दिखाई दे रहा है अपनी स्क्रीन पर यही है वो मनी करने का घाट और इसके पास ही बना हुआ है मनी करने का कुंड और उसी कुंड के नाम पर इस घाट का नाम भी मनी करने का पड़ा और ये रहा मनी करने का कुंड जिसे मनी करने का चक्र पुष करने तीर्थ भी कहते हैं ये कुंड साधारन कुंड नहीं है ऐसा माना जाता है कि धर्ती पर जब गंगा अफ्तरन हुआ था उससे पहले से ये कुंड यहाँ पर मौजूद है कहा जाता है कि विश्णु भगवान ने यहां 80,000 सालों तक शिव जी को प्रसंद करने के लिए तपस्या की थी और उन्होंने ही अपने सुदर्शन चक्र से इस कुंड का निर्मान किया था और भगवान विश्णु की तपस्या से प्रसंद होकर जब भगवान शिव और माता पारवती यहां आये थे इसनान के लिए तो इसनान करते वक्त माता पारवती का जो कुंडल था वो इस कुंड में गिर गया था जिसकी वजह से इस कुंड का नाम मनी करने का कुंड पड़ा और क्योंकि भगवान विश्णू ने इसे अपने सुदर्शन चक्र से बनाया था इसलिए इसे मनी करने का चक्र पुष करने दीथ भी कहते हैं आज भी अगर आप इस कुंड के पास में जाएंगे तो दोपहर के समय आपको बहुत सारे साउथ इंडियन्स इसमें इसनान करते हुए मिल जाएंगे क्योंकि ऐसा माना जाता है कि आज भी यहां दोपहर में भगवान शिव, भगवान विश्णू, अन्य देवी देटाओं के साथ में सनान करने के लिए आते हैं और ऐसा माना जाता है कि जो भी व्यक्ति दोपहर के समय इसकुन में स्नान करता है उसे मोक्ष प्राप्त होता है मनिगर्णिका घाट को महाशंशान घाट भी कहते हैं क्योंकि ऐसा माना जाता है कि भगवान शेव ने मातासती का इसी स्थान पर दहासंसकार किया था कहा जाता है कि इस घाट को वर्दान है कि यहां की चिता की अग्मी कभी भी शांत नहीं होती है आप जिस समय भी जाएं यहां पर धासंसकार आपको होते हुए जरूर मिलेगा और यहां पर आप देख सकते हैं कि मनी करने का द्वार और काशी विशुनाजी के गंगा द्वार की जो सीडियां हैं वो बिल्कुल बराबर बराबर हैं ऐसा लगता है कि आत्मा शरीर से मुक्त होने के बाद में सीधे शिव के धम जाने वाली है अकसर आपने देखा होगा कि शमशान को लोग अपवित्र स्थान मानते हैं लेकिन जब आप बनारस आएंगे तो आपको ऐसा बिल्कुल भी महसूस नहीं होने वाला है और आप यहाँ पर देख सकते हो कि घाट के सामने कितनी सारी नाओ हैं इनमें बैठे हुए लोग यहाँ पर फोटोग्राफी करते हैं बहुत ही बड़ा आकरशन का केंद्र है बनारस का ये और मैं बनारस में तीन दिन रही थी और तीन दिन में से मैं दो दिन मनी करने का घाट गई थी मतलब मुझे ये जगए पता नहीं क्यों बहुत ही ज्यादा अमेजिंग दगी थी तो मनी करने का अब तक पहुँचने के लिए दो रास्ते हैं आप चाहें तो गंगादवार से होते हुए भी मनी करने का घाट जा सकते हैं या फिर आप ग्यानवापी चौक से मनी करने का घाट तक आने के लिए इस गली को देखकर आप महसूस कर सकते हैं कि ये कितनी ज्यादा सक्री है और इसी गली में से लोग शव को लेकर जाते हैं मनी करने का घाट तक और इस गली में आप देख सकते हैं खाने पीने की चीजें भी बिक रही हैं आराम से बिक रही हैं लोगों को कोई अबजेक्शन नहीं है क्योंकि और आप से मैं ये कहूँ कि यहाँ पर एक या दो यहाँ पर दिन भर में कम से कम 200 से 300 शव जाते ही जाते हैं और यह जो दिवार पर आप पेंटिंग देख रहे हैं ये बनारस में आपको जगे जगे मिल जाएगी और देखें गली में जगे जगे इंडिकेशन है मनीकनी का घाठ तक जाने के लिए और देखिए जैसे जैसे आप घाठ की तरफ जाने लगते हैं आपको लकडी की दुकाने मिलने लगती हैं लकडी बिक्ती हुए मिलेगी आपको यहाँ पर और साथ ही धास अंसकार में इस्तिमाल होने वाली जितने भी चीजे हैं उनसे रिलेटेड यहाँ पर आपको दुकाने देखने को मिदेंगी सच कहूं तो मैंने इस तरह की दुकाने पहली बार अपनी लाइफ में देखी है और थोड़ा सा अलग सी फीलिंग है यहाँ पर आके मेरी जनली आपने देखा होगा कि मंदेर और शम्षान बिल्कुल अलग-अलग जगह पर होते हैं लेकिन जिन गलियों से हम होते हुए आ रहे हैं और मणी करने का घाट तक जाने वाले हैं काशी विश्वनाजी की दीवार एक दम साथ में चलती है और यह देखिए गलियों गलियों होते हुए हम आ गए हैं मणी करने का घाट पर तो गंगा अदवार वाला रास्ता मैंने आपको पहले दिखा दिया था और अब यह गली वाला रास्ता दिखा दिया है तो यह दो ही रास्ते हैं मणी करने का घाट तक पहुँचने के लिए और इन रास्तों के बाद में आईए अब जान लेते हैं मणी करने का घाट के रहसियों के बारे में मणी करने का घाट दुनिया का एक मात्र ऐसा इस्थान है जहां मनुष्य की मृत्यू को मंगल माना जाता है और आप देख सकते हैं कि बहुत सारे लोग आराम से यहां पर घूम रहे हैं जो टूरिस्ट हैं वो भी यहां पर आते हैं यहां मतलब किसी भी तरीके का अवाद नहीं है कि आप इस्तरियां यहां यहां नहीं जा सकती लेडीज नहीं जा सकती बच्चे नहीं जा सकते ऐसा कुछ भी नहीं है जिसका मन हो वो यहां पर जा सकता है बैठ सकता है और देख सकता है दुनिया में आपको कहीं भी किसी भी जगहे पर इस तरह का माहौल देखने को मिलेगा ही नहीं जैसा कि आपको मनिकर्णिका में मिलता है मनिकर्णिका शिफ का इस्थान है इसलिए यहां श्रिष्टी के तीनों गुण सत्व, रज और तम समर्पित हैं और इसी वज़े से इस स्थान को पवित्र माना जाता है और ऐसा माना जाता है कि जो लोग कार्थिक शुकली की चतूरदशी अर्थात बैकुंट चतूरदशी को और बैशाक के महीने में यहां पर इस्नान करते हैं उन्हें अपने पापों से मुक्ती मिलती है ऐसा माना जाता है कि यहां मरने वाले लोगों के कानों में भगवान शिव स्वयम तारक मंत्र देते हैं और इसी तारक मंत्र की वज़े से उन्हें मोक्ष मिलता है यानि वो जन्म और मृत्यू के चक्र से छूट जाते हैं और यही वज़य है कि बहुत सारे लोग बहुत दूर दूर से मनिकर्णिका घाट पर अपने प्रियजनों को दहा संसकार के लिए लाते हैं। रंगभरी एकादशी के दूसरे दिन यहाँ पर मसान की होली खेली जाती है। जो की काशी में मनिकर्णिका वाहरिशन घाट के अलाबा पूरे विश्म में कहीं पर भी ऐसा त्योहार नहीं मनाया जाता है। और इसके अगरे दिन यहां पर चिता की भश्म से होली खेली जाती है और इसे ही मसान की होली कहते हैं। यह कोई चोटा मुटा या तयोहार नहीं है यहां के लोगों के लिए यह बहुत ही ज़ादा यहां के लोग एकसाइट रहते हैं। साथ ही ये मसान की होली पूरी दुनिया के लिए बहुत बड़ा आकर्शन का केंदर है यहां दूर दूर से लोग इसे देखने आते हैं और इस होली को खेलने आते हैं और कहा जाता है कि जो लोग भी इस होली को खेलते हैं उनको जो आनन्द मिलता है उसका वर्णन शब्दों में करना बेहद मुश्किल है और ऐसा ही एक उत्सव है शमशान नात का उत्सव और यह उत्सव मनाया जाता है नवरात्री के सप्तमी के दिन और इस तिन नगरवधुएं यानि प्रोस्टिट्यूट्स मनिकंडिका घाट पर मृत्य करती हैं और शेफ से प्रार्तना करती हैं कि उन्हें आने वाले किसी भी जन्म में नगरवधू वापस से ना बरना पड़े और इस उत्सव का आरम राजा मान सिंग के आग्रह पर हुआ था और उसी समय से यह उत्सव यहां पर होता आ रहा है गरण पुरान के अनुसार सुर्यास के वाद शब्दा नहीं होता है लेकिन भगवान शिफ से इस यहां पर दिन के समय दिखाया कि मनी करनी का घाट देखने में कैसा लगता है और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि रात के वक्त मनी करनी का घाट किस तरह का लगता है और यह रहा मनी करनी का घाट रात के समय में आप देख सकते हैं कि यहां पर अभी भी कितने सारी समशान को इस मनी करने का घाट को देखने आते हैं तो मनी करनी का घाट से जुड़ी हुई जानकरी आपको कैसी लगी मुझे कॉमेंट सेक्षन में लेके जरूर बताएं और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक करें साथी चैनल को सब्सक